Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र BA 1st Semester में है उनके लिए हम सोशोलॉजी के जो Important question दिए हैं उनके आंसर मैं आपको बता रहा हूँ, उनके आंसर मैं आपको बता रहा हूँ सोशोलॉजी, ठीक है। अब यहाँ देखो मैं आपको बता दूं इसमें क्या क्या रहने वाला है, कैसे याद करेंगे क्वेश्चन में। मैंने आपको बताया एक समाज की परिभाषा आपसे पूछ लेता है कि एक समाज का अर्थ क्या होता है, स्पष्ट करो। तो देखो एक समाज की परिभाषा यहाँ से लिखेंगे, क्वेश्चन को लिखना स्टार्ट करेंगे सिंपल तरीके से। देखो आपने पहली बार चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और नोट्स को हमारे डाउनलोड करना चाहते हैं तो नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां जाकर डाउनलोड कर लो, लिंक दे रखे हैं सारे ऑब्जेक्टिव टाइप एमसीक्यू क्वेश्चनों के भी इनके हमने लिंक दे रखे हैं, आप वहां जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। देखो कह रहा है एक समाज में केवल, केवल कुछ विशेष प्रकार के संबंध ही सम्मिलित किए जाते हैं। तो कह रहा है कि एक समाज में केवल कुछ विशेष प्रकार के संबंध ही सम्मिलित किए जाते हैं, जबकि समाज का तात्पर्य संपूर्ण सामाजिक संबंधों की व्यवस्था है। उन्होंने बताया कि जबकि जो समाज है वो संपूर्ण सामाजिक संबंधों की व्यवस्था है। इस प्रकार एक समाज विशेष लक्ष्यों की पूर्ति हेतु एक साधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। उसके बाद में मेजर नाम के एक विद्वान थे, उन्होंने बताया, मेजर ने यह बताया, मेजर नाम के जो विद्वान थे उन्होंने बताया कि एक समाज जो व्यक्ति का ऐसा समूह समझा जा सकता है जो कुछ सामान्य क्रियाओं से जागरूक रूप से भाग लेते हो। और एक रिटर् थे, उनके अनुसार क्या था, जो रिटर थे उन्होंने अपने भाषा में यह बताया कि समाज से बिल्कुल भिन्न एक समाज कोई भी ऐसा संगठन है, कोई भी ऐसा संगठन है जिसके माध्यम से व्यक्ति अपना जीवन व्यतीत करता है। अब उपरोक्त इन दोनों के मेजर और रिटर के अनुसार, ये परिभाषा के अनुसार ये स्पष्ट होता है कि एक समाज समाज के बिल्कुल भिन्न है। मतलब एक समाज है जो वो समाज से क्या है, बिल्कुल भिन्न है। और एक समाज में व्यक्ति के अपने हितों से या हितों की पूर्ति होती है। मतलब कि जो एक समाज है उसमें व्यक्ति के अपने हितों की पूर्ति होती है, जबकि समाज की नहीं होती। अपने अपने हितों के बारे में जो सोचता है वो एक समाज कहलाता है, ठीक है। दूसरों पूरे समाज के बारे में सोचेगा तो पूरा समाज कहलाएगा। तो जो अपने बारे में सोचता है, अपने हितों के बारे में सोचता है, वो एक समाज की परिभाषा के अंतर्गत आता है। समझ गए ना? तो ये था शॉर्ट में एक समाज का अर्थ स्पष्ट करने के लिए। तो आप ये दोनों तरीके से आप लिख के आएंगे अच्छी तरीके से, यहां से लेकर बस यहां से लेकर यहां से लेकर यहां तक याद कर लो, एक दो बार इसको रट लो, आपको याद हो जाएगा। बस इसको याद करना, एक समाज का अर्थ स्पष्ट करना है। तो ये हो गया। वेल देखो नेक्स्ट वीडियो हम देखेंगे समाज और एक समाज में अंतर स्पष्ट करेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching this video.